नमस्कार, आज हम आपको बताएंगे कि Oscilloscope की probe का compensation कैसे करते हैं। ये probe और स्कोप का सिंपल इक्विवेलेंट इंपिडेंस सर्किट है। इस साइड में स्कोप है और लेफ्ट साइड में probe दिखाई है 10 बाई 1, या इसको 10x भी बोलते हैं। अगर ये वन इस टू वन है तो ये इनपुट सीधा इधर चला जाएगा, लेकिन अगर टेन इस टू वन है, टेन बाई वन, तो यहाँ वोल्टेज डिवाइडर होता है, तो यहाँ इंपिडेंस होते हैं और CRO के इनपुट में भी इंपिडेंस होता है। तो यहाँ पे जो इनपुट आएगा इस सर्किट में और ये इनपुट है, इन दोनों का रेशियो इस पर डिपेंड करेगा कि इनके इंपिडेंस क्या हैं। और ये इंपिडेंस खाली रेजिस्टेंस नहीं होता, रजिस्टर और कैपेसिटर दोनों होते हैं। तो probe को, probe के इंपिडेंस को CRO के इंपिडेंस से मैच करना पड़ता है। जब हम पहली बार probe स्कोप में लगाते हैं तो इसको मैच कराते हैं या probe को कंपनसेट करते हैं। वो compensation फैसिलिटी probe में होती है। वो कैसे होती है अभी हम बताएंगे आपको। हम मान लीजिए एक हम 10 बाई 1 probe use कर रहे हैं, हमारा ऐसा सिग्नल है, एक्चुअल सिग्नल, तो हमें स्कोप में भी ऐसे ही नजर आना चाहिए। लेकिन अगर probe कंपनसेटेड नहीं है तो या तो ऐसा आएगा या ऐसा आएगा। इसको बोलते हैं ओवर compensation या ओवर कंपनसेटेड probe, इसको बोलते हैं अंडर कंपनसेटेड। यहाँ देखिए ओवरशूट आ रहा है, यहाँ सिग्नल जा ही नहीं रहा लेवल तक, पहले ही ये इधर बढ़ने लगता है। ये करेक्ट है, मतलब जैसा इनपुट हो वैसा ही हम CRO पे यहाँ देखें। अब ये हमारी probe है जो हमें कंपनसेट करना है। Compensation मेथड सीखने से पहले इस probe को मैं आपको पास से दिखा देता हूँ।
ये टेन बाई वन की प्रॉब दिखा रहा हूँ मैं। इसके प्रॉब के दो टर्मिनल हैं, ये बीएनसी कनेक्टर है और ये टिप है जहाँ पे हम सिग्नल कनेक्ट करते हैं, और ये इसका ग्राउंड वायर है, ग्राउंड पिन है जहाँ ग्राउंड कनेक्ट करते हैं, और ये स्क्रू ड्राइवर है, ये स्क्रू ड्राइवर प्रॉब के साथ आया है। और यहाँ पे, यहाँ पे छोटा सा ट्रिम देख रहे हैं इधर आप, इसको रोटेट करते हैं। इस स्क्रू ड्राइवर की मदद से इस पॉइंट को रोटेट कर सकते हैं। तो जब हम इसको रोटेट करते हैं तो प्रॉब का कंपनसेशन चेंज होता है। यहाँ पे आप एक स्विच देख रहे हैं रेड कलर, ये एडजस्ट हो जाता है। देखिए इधर और इधर खिसकता है ये। ये अभी हमने टेन बाई वन पे कर रखा है, इधर खिसका देंगे तो वन बाई वन पे हो जाएगा। तो प्रॉब में हम इसको टेन बाई वन पे रखते हैं। और एक और आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये थोड़ा सा यहाँ उठा हुआ है, ये प्रोटेक्शन के लिए है। जब हम प्रॉब को पकड़ते हैं तो यहीं से पकड़ते हैं, आगे नहीं पकड़ते, सेफ्टी के लिए। अब इसका मेथड क्या है? Set scope menu at ten X. ये जो स्कोप है हमारा, इसमें प्रॉब की सेटिंग होती है। हमने लिखा है एक्स टेन, क्योंकि हमारी ये जो प्रॉब है टेन बाई वन की है। अगर हंड्रेड बाई वन होती तो हम हंड्रेड बाई वन करते। जो भी सेटिंग हो, ये किसी स्कोप में सेटिंग होती है, किसी में नहीं होती। तो सबसे पहले हम स्कोप की सेटिंग एक्स टेन हमने कर दी, क्योंकि ये टेन बाई वन की है। अगर ये सेटिंग नहीं है आपके में टेन बाई वन यहाँ पर, तो भी आपको कंपनसेट करना है प्रॉब को। Now set probe ten X position. हमने प्रॉब की पोजीशन 10x अभी थोड़ी देर पहले आपको सेट करके दिखाई। अब connect probe tip to reference signal. Her CRO में एक रेफरेंस सिग्नल होता है, यहाँ पर आपके स्कोप में कहीं और हो सकता है, वो स्क्वायर वेव देता है। ये प्रॉब कंपनसेट करने के लिए ही होता है। यहाँ राइट साइड में नीचे कॉर्नर पे देखिए, यहाँ पर है। तो ये प्रॉब हम यहाँ कनेक्ट कर देते हैं। और ये जो कॉमन पॉइंट है इसका, ये भी यहाँ पे दो पॉइंट हैं, एक सिग्नल का एक कॉमन का, हम दोनों कनेक्ट करते हैं तो हमको यहाँ पे वेव शेप दिखने लगता है। उसके बाद इस वेव शेप को हम सिग्नल लेवल ऐसा रखते हैं वर्टिकल calibration से कि थोड़ा बड़ा दिखे और बाहर भी ना चला जाए, ऐसा दिख रहा है। और हॉरिजॉन्टल स्केल भी ये कर सकते हैं कि थोड़ा बड़ा दिखे। अब हम प्रॉब को कंपनसेट करेंगे। हमने दिखाया था, ये हो गया connect probe tip to reference signal हमने लगा दिया। अब हम इसको कंपनसेट करेंगे। अब देखिए ये स्क्रू ड्राइवर हमने जो कि प्रॉब के साथ आया, हमने यहाँ लगा दिया। कहाँ लगाना है ये पहले हमने दिखाया था। अब हम इसको रोटेट करेंगे तो सिग्नल चेंज हो रहा है। देखिए ये अभी ऐसा वेव शेप आ रहा है, मतलब अभी प्रॉब ओवर कंपनसेटेड है, ये करेक्ट नहीं है। अब इसको हम रोटेट करते हैं। अब देखिए अब ये वेव शेप ऐसा आ रहा है, मतलब अभी ये अंडर कंपनसेटेड है। अब हम इसको ठीक करेंगे। ये देखिए, आप ये लाइन देखिए, ये वाली लाइन मैं जैसे चेंज कर रहा हूँ स्ट्रेट हो रही है, ये स्ट्रेट हो गई। तो इस पार्ट की मदद से इस रेंज में भी जाएगा, इस रेंज में भी जाएगा, इस रेंज में भी जाएगा वेव शेप। जब ऐसा वेव शेप आ जाए, ना ओवर कंपनसेटेड हो ना अंडर कंपनसेटेड हो, मतलब प्रॉब कंपनसेट हो गई। अब ये प्रॉब आप इस CRO के लिए आपने कंपनसेट किया है, अगर किसी दूसरे CRO में ये लगाएंगे तो आपको फिर कंपनसेट करना पड़ेगा। और दूसरी प्रॉब है तो दूसरी आप दूसरी चैनल के साथ कंपनसेट कर सकते हैं। अब ये जो वेव शेप है मैंने इसी को एक्सपेंड करके दिखाया हुआ है। अगर इसको आप बहुत ध्यान से देखें तो आप पाएंगे कि यहाँ से लेकर यहाँ तक शुरू में ये एकदम परफेक्टली फ्लैट नहीं है, थोड़ा सा डिफरेंस है। इस प्रॉब में खाली एक ट्रिम है और अच्छी वाली प्रॉब आती हैं जिनमें एक से ज़्यादा ट्रिम होते हैं, दो या तीन होते हैं, वो मैंने यूज की हैं। तो दोनों या तीनों ट्रिम से इसको कंपनसेट करते हैं। एक इस पोर्शन को कंपनसेट करने के लिए होता है, दूसरा इसके बाद वाले पोर्शन को, और तीसरा इसके बाद वाले को। तो इस वेव शेप को दो तीन हिस्सों में बांट देते हैं और अलग-अलग कंपनसेट करते हैं, तो बहुत एक्यूरेट होता है compensation उससे। आज के लिए इतना ही।